आज हम XTML editor के बारे में study करेंगी, simple है, पहले notepad open करना है, जिसका latest version ही हो, इसका वो search में जाके notepad बुलेगा, तो यहां notepad आपको notepad के version शो जाएंगी, जैसे मेरे यहां दो notepad के version है, एक notepad है और एक notepad ब्लस ब्लस है, मैंने notepad ले लिया, ताकि यह simple है, सिब OS पे अल्रडी इंस्टाल होता है, जिसका latest version है, वो windows की प्रेस करके, search में जाके, वहां notepad डालके, मेरे तरह open कर सकता है अब जिसके पास OS का latest version नहीं है, उसे थोड़ी आलिक तरीके से notepad ओपन करना पड़ेगा, जैसे कि उनको windows बटन प्रेस करके, फिर program search में जाके, वहां notepad लिखा तो आएगा, नहीं तो start में जाना है, उसके बाद programs, programs में जाना है, उसके बाद accessories, और उसके बाद notepad, इस तरीके से जाएंगे, तो आपको notepad open हो जाएगा, जैसे मैंने आप इस notepad पे लिखा है, जो lowest जिसका पुराना version है, वो इस तरीके से जाए, तो आपको इस notepad open हो जाएगा, अभी simple है, नोट पर एक बार open हो जाने के बाद, हमें यहाँ, इस टेमेल के syntax लिखना है, पूरा tag लिखना है, जैसे की, मैं अब इस टार कर लेता हूँ, document type से, अभी last chapter में मैंने इस syntax वगर आप पूरे बता दिये दे, कैसे लिखना है, कैसे introduction हो गया, अभी last chapter नहीं देखा, उसने please last chapter एक बार देख लीजए, वैसे इसी chapter में भी मैं बता देता हूँ, कि actually, HTML कैसे होता है, यह देखी हो, वहाँ मैंने उपर लेख लिया, document type HTML, यह हमने declaration किया है, उसके बाद HTML tag लिखा है, और HTML tag जाके end हुआ, जैसे कि मैंने last chapter में बोल दिया था कि, कोई भी HTML के tag है, वो peer में आते है, वो एक start होता है, और बाद में, आगे जाके end होता है, और उसके बीच में tags और content रहते है, जैसे कि मैंने पहला tag लिख दिया है HTML, अभी मैं दूसरा head लिख रहा हूँ, structure में हमने यह study किया है, कि HTML के कैसे होता है, जैसे कि HTML होता है, उसके बाद head tag होता है, और उसके बाद body tag, तो HTML page दो पार्ट में रिवाइड होता है, एक head tag और दूसरा body tag, head tag में meta related information होती है, और body tag में content, content और tags होती है, जो user के लिए website पे लिख जाते हैं, वो body tag होता है पूरा, और meta related सब इसमें होता है, head में, अभी मैंने head tag में title tag लिखा है, जिसमें मैंने लिखा है best title, और अभी मैं body tag start किया, और यहां जाके मैं body tag end कर दूँगा, नेचे जाके, यहां मैं body tag end कर लिया, अभी मुझे body tag में कुछ लिखना है, जैसे कि मैं पहले header डाल देता हूं, जिसके h1 heading है, h1 tag लिखा मैंने, अभी h1 tag end कर लिता हूं, और मैंने उसमें content लिखे, my first xtml page, और मैं भी head tag end कर लिता हूं, मैं ओर एक tag डाल गूंबा, इसमें paragraph करके, ताकि आपको थोड़ा different पही पता चले कि, h1 tag कैसे होता है, paragraph tag कैसे होता है, इसमें मैंने लिखा my first paragraph, यह important है सबसे, फाइल में चला गया हमें, अभी फाइल कैसे save करना है, यहाँ दो option होते, save save save, आप कोई भी use कर सकते हो, कोई problem नहीं है, मैं भी save save use कर लूंगा, अभी यहाँ हम एक file को नाम देंगे, इसको ब्राउजर बोल दूंगा, इसको ब्राउजर बोल दूंगा, कि आपको यह पता तो है, कि HTML के pages ब्राउजर में ही open होते हैं, अभी देखो, यहाँ पर आया है my first HTML page, अभी यह content edit कैसे करना है, यह मैं बोल देता हो आपको, इसकी my, my small letter है, तो मैं yum big letter कर में चाथा, इसको open with notepad बोलना है, यहाँ yum मैंने big letter किया, और इसको मैंने save कर रिया, तो मैं अभी HTML page पर जाऊंगा और if i करोंगा तो यह मुझे changes तुरंट दीख जाएंगे, जासे कि मैं बुछ content भी change कर लेता हूं, यह content मैं ने change कर रिया, और इससे उख कर लेते हैं, तो यह मैं f5 करूंगा, यह content change रिया कि, जो changes हमने, इस HTML pages ने किया, अभी हम next chapter में पूरा study कर लेंगे one by one, यह chapter खतम हता है, आप मेरा next chapter देख लीचे, आपके आपको पूरा एक्स्टेमेंट का knowledge आ सकी, प्राइत हैं a पूरा शेते हैं, यह आपको जिते हैं, यह आपको बाहे आ सकी, आपके आ आ सकी आ, आ आ सकी यह हैं, आ आ सकी आ आ, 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 आ,